बिस्मिल्य रह्मान रहीम, Assalamualaikum, Welcome to Linkin Solution अच्छे drop trending generic products हम कैसे find कर सकते, product research कैसे कर सकते, जहां पे हमें अच्छे generic products मिले generic products के बारे में आपको पता होगा, अगर आप नहीं जानते के generic products कौन से products है तो generic products होते, non branded product, मतलब किसी की property नहीं होती, किसी का brand नहीं होता मतलब Chinese products होते, simple उस पे किसी brand का नाम नहीं होता तो आप वो product Amazon पे कैसे sale कर सकते, और वो कैसे आप निकाल सकते, research करके सबसे मुश्किल काम होते है, product research करके निकालना तो आज की video मैं आपको बताने वाला हूँ, step by step के Amazon पे आप generic products hunting कैसे कर सकते अच्छी products आप कैसे निकाल सकते, तो इसलिए आपने पूरी video देखनी है, step by step देखनी है क्योंकि मैं आपको हर एक चीज़ बताने वाला हूँ, किस तर आप पूरा data analysis करके products निकालके उस पे आप काम कर सकते, वहाँ पे आपको approval लेने की भी जुरूरत नहीं होती brand से, ठीक है, तो वहाँ पे आप easily Chinese product sale कर सकते हैं, अली बबा के product sale कर सकते हैं, तो आईए मैं आपको बताता हूँ, किस तर आप Amazon पे generic products hunting कर सकते हैं, और अच्छी अच्छी top trending products जो है, वह आप निकाल सकते हैं, तो हेलो दोस्तो मेरा नाम है आरिस मॉहमद और आप देख रह helium 10 tool use करूंगा, और helium 10 tool के true ही हम generic products जो है, वो find करेंगे, ठीक है, तो helium 10 tool अगर आपके पास नहीं है, तो link मैं description में देदूंगा, उस link पे click करके, आप जो है discount price पे purchase कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ से लेके, अगर आपको पिर भी issue आ रही है, तो आप हमारी team से contact कर सकते है, helium 10 आ करने के बाद, यहाँ पे मैं आ जाओंगा, black box के dashboard पे, ठीक है, अब यहाँ पे हमने criteria put करना है generic products के लिए, तो सबसे पहले यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि आपको कौन से category में products चाहिए, ठीक है, तो अगर आपको किसी specific category में generic product दूणना है, तो यहाँ पे आप category search करे, otherwise मैं select all पे click कर रहा हूं, मुझे generic products ही चाहिए, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आप से number आप sellers का यहाँ पे पूचा जा रहा है, तो helium 10 तो वैसे मैंने एक video बनाई है, complete इस पे मैंने आपको guidance दी है किस तरह helium 10 को use कर सकते, किस option का क्या मतलब है, तो detail में ज्यादा नहीं जाएंग है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने minimum seller एक डाल दिया, यहाँ पे आपने price जो put करना है, selling price जो है, मैं कहता हूँ कि minimum 10 dollar हो, और इसका जो revenue हो, for example, 1000 हो minimum, और इसकी जो unit sale हो, for example, 100 per month हो, ठीक है, यह बे minimum criteria, criteria मैं आपको नहीं पसाना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं simple criteria put कर रहा हूँ, ताकि आपको generic products मिले और जब आपको मिले तो आगे मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको कैसे analyze करना है, ठीक है, यहाँ पे हमें exclude seller में Amazon को हम exclude कर रहे हैं, और यहाँ पे हम exact brand search में चाहिए generic product, ठीक है, shipping size पे आते है, shipping size पे हमें small product चाहिए, और large भी चाहिए, ठीक है, पि यहाँ पे मैंने यह चूज कर लिया, यह भी हो गया, और यहाँ पे title keyword, title में कौन सा keyword होना चाहिए, तो generic कभी कभी लोग लिखते हैं, तो मैं generic यहाँ पे भी लिख देता हूँ, तो यह मैं एक simple सा criteria यहाँ पे put कर दिया, और नीचे जाके मैं search पे click कर रहा हूँ, अब ही हम देखते हैं के result में हमें कौन से products मिल रहे है, generic के, अच्छे products है, नहीं है, और किस तरह के product है, इस पे हम काम कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तकरीबन हमें 200 items यहाँ पे मिल चुके हैं, generic में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे for example अगर first वाला product में देखूं, तो यह यहाँ पे यह product जो मुझे मिला है, sports and outdoor category का है, और 16 dollar का sale हो रहा है, और तकरीबन 130 units यह बंदा sale कर चुका है, यहाँ पे अगर मैं आ जाओं तो यह देखो, यह generic product है, यह कोई brand का product नहीं है, ठीक है, यह generic product के साथ lasted है, इस बंदे ने जो है 129 pieces अभी sale किये last 30 days में, और 2000 बहा जो है, इसने 2000 dollar कमा लिए, ठीक है, अगर आप Amazon पे millions का सोचते हैं, तो वो भी possible है, लेकिन start तो आपने कम से लेना होता है, तो अगर आपको कोई brand approval नहीं देता, कोई बड़े brand के साथ आप काम करना चाहते हैं, आप new seller है, तो मैं आपको हमेशा में लोग कुरी comment करता हूँ, कि भई आप zero तो कम असकम start ले, कम असकम एक step तो ले, आप खुद से किसी generic product को कामियाप करें, इस तरह करके आपका business build up होगा, ठीक है, तो ये बंता देखो, एक ही product से कितना कमा रहा है, अगर मैं second product पे जाओ, देखो, bake to bake मुझे तीन product यहीं मिले है, और ये product जो है, इसका अलमूनियम होका, तंबलर स्टाइल, और ये generic है, 22 इस पे जो है ratings है, और ये बंदा कितना revenue generate कर चुका है, let's see, 402 pieces इस बंदे ने sale किये, 402 एक बंद में, अगर आप किसी product की sale करते हो, बड़ी चीज़ और 14,000 डॉलर इसका revenue है, 14,000 डॉलर इस बंदे का revenue है, और 402 pieces इस बं नहीं कर रहें, Amazon पर आप काम कर रहें और tool कोई आपके पास नहीं है, तो it's mean आप अंदे हैं, अंदे means कि आपको कोई data का पता नहीं चल रहा, आपको पता नहीं चल रहा, कौन सा product चल रहा है, किस product की कितनी sales है, कब कितना sale हुआ, ये सारा data आपको tool देता है, और अगर आप आपके पास tool नहीं है, आपने इतनी investment किया, आपने LLC बनाई है, आप फुल टाइम काम कर रहे हो, बैठे हुए हो, और आपके पास एक tool नहीं है, तो आपका time waste हो रहा है, तो बगएर tool बिलकुल भी काम ना करे, इसमें आपका बहुत ज़्यादा time waste होगा, अच्छा मैं यहा इसमें कितने किये है, 29 आफ नॉमबर को इसने 19 pieces किये है, फिर उससे पहले दिन 28 नॉमबर को 25 pieces बने ने sale किये है, और इस तरह करके अगर आप इसका पूरा grab देके तो यह बन्दा अब डाउन जा रहा है, लेकिन consistency इसमें है और consistently यह बन्दा यह चीज जो है, यह प्रोड़ size में आ रहा है, और यह product कभी इसने launch किये, यह भी मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे important चीज यही यह बिजो point आपको बताने जा रहा हूँ, July of 18, 2024 को इस बन्दे ने यह product launch किये, तो जुलाई, जुलाई के बाद, August, September, October, November, त्यार देको 3-4 months ही हो गए, इस बन्दे ने यह product analysis करते हैं, और deep drive करते है data के लिए, ठीक है, यहाँ पे अगर आप और भी देके तो इस result में देको एक और भी हमें हुका मिल गया है, ठीक है, यह जो यह भी generic में है, और 28 इस पे भी rating है, और I think यह इसका ही variation है, किदर गया हो product, हाँ यह इसी का ही variation है, ठीक है, तो इसमें कित करो, यह कौन सा product है, तो यह है lancing device with free 10, lancets white, यह भी कोई पतने किस चीज़ के लिए use होता है, यह product, और यह भी एक product है, और तक्रीबर इसने कितना revenue बेस पे बनाया है, इसने 144 species sale की है, 144 species, और 2878, 2878 dollars का revenue है, और यह बंदा बिल्कुल भी professional नहीं है, वो कैसे नो भी आपको इसकी image आप देख लें, इसने Google से कोई image जो है ना वो उटाई है, और वो पीछे जो है उसका जो वो background है, transparent का जो वो एक use हुआ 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 है, तो इसने edit भी इसको नहीं किया, अगर इसकी listing score आप यहाँ पे देखे ना health score, 2.4 या 2.4, यहाँ पे कोई भी optimized listing इस बनने नही होता है, ठीक है, यह बाकी सारी चीज़ें भी important है, कि आपकी health score अच्छी हो जाए, और यह optimized listing करें अच्छी तरीके से, तो यह जो अभी 144 species sale कर रहे हैं इस product के, यह double triple हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन यह बंदा professional नहीं है, कोई नया बंदा है, लेकिन इसने अच्छा product launch किया ह और अच्छे product पे काम कर रहे हैं, तो यहां पे जाके जो है, यह बंदा इतना कमा रहे हैं, अगर आपने इस बंदे को spike करना है, इसको इसको नहीं दिखाऊंगा स्टोर, लेकिन जो भी अच्छा product पे काम कर रहे है, इसका कम professional नहीं है, फिर भी अच्छा जा रहा है यह बं जाएंगे, जो अच्छी अच्छी ratings वाले हो, अच्छे अच्छे products हो, वो सारे यहां पे आपको मिल जाएंगे, तो one by one आप हर एक product की analysis करें, उसको analyze करें, कि कब यह product launch हुआ, और कब और कितना यह trending में रहा, कितने orders इस पे आए, कितना revenue generate किया है, अब देखो, यह बंदे depend नहीं है, generic में इसने aid किया, इसका data नहीं उठा रहा, लेकिन पिर भी इसके जो rating और reviews यहां पे मुझे नजर आई, यहां पे 68 rating है इसके उपर, 8.7 इसकी health, जो है, वो listing health है, तो यह बंदा जो है, इसको अच्छा, इसमें variation, इस एक product में इसने, इतने variation इसने launch किये, और generic मे यह बंदा जो है, इस product से पैसे बना रहे है, ठीक है, यहां पे आपको 1000 products मिल जाएंगे, एक, दो नहीं, बहुत सारी, यहां पे अगर मैं जाओंगा ना, और आपको एक, एक product दिखाओंगा, तो मैं तक जाओंगा, अब पूरा दिन खत्म हो जाएगा, products नहीं खत्म होंग मतलब 800 pieces यह, जो है न, यह sale कर चुका है, past month में, और अगर हम यहां पे देखो, तो देखो, 853, exact जो हमें figure बता रहे है, EDM10, 853 pieces, इस बंदे ने इस product का sale किया, कोई brand approval इसने नहीं लिया, किसी brand के पीछे नहीं बागा, कुछ नहीं किया, बस generic product अली बाबा से लिया, वहां पे लिस्ट किया, Amazon पे जाके, 11,438 डॉलर जो है, यह बंदा इससे कमा रहे है, तो इस तरह हम generic product जो है, वह find out करते हैं, इस पे काम करते हैं, और पिर इसको source करते हैं, पिर उसको list करके, FBA करके, हम revenue generate कर सकते, main चीज जो है, जिस तरह मैंने आपको बोला है, main चीज वह है product research जो मैंने आपको भी मोटा मोटा बताए, deeply मैं नहीं गया हूँ, deeply मैंने बहुत सारी videos बनाई है, आप जाके देख ले, लेकिन फिर भी मैं आप सब को request यह कर रहा हूँ, कि अगर आप Amazon पे काम कर रहें, मैं हमेशा कहता हूँ, आप professional काम करें, और serious होके means, कि बहुत सारे लो करना ही पड़ता है, ठीक है, अगर आप LLC ले लेते हो, टूल नहीं लेते हो, टूल नहीं लेते हो, तो LLC का क्या फाइदा है, वो LLC तो आपको पैसा बना के नहीं दे रहा, आप टूल लेंगे, टूल से product find out करेंगे, पिर ही आप पैसा कमाएंगे ना, तो इस तरह आप पैसे कमा सकते हो, Amazon पे properly business करके, टाइम पास नहीं, लिंक मैंने description में दी है, helium 10 का discount के साथ आप आपाई कर सकते हो, या हमारे team से contact करके हम आपको provide कर सकते है, helium 10 ठीक है, jungle scout भी, इसके इलावा अगर आपको Amazon पे काम नहीं आता properly, तो Amazon का full course मैंने अपने channel पे upload किया, लिंक मैं description में द करूँगा, आपको जवाब दूँ, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बिल आइकन दबा दीजिएगा, इन्शाला मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज